Hello student, CMA foundation paper paper four में अब हम पढ़ रहे हैं प्रोपोर्शन। प्रोपोर्शन में भी हमने क्या क्या पढ़ लिया था, meaning of proportion, properties of proportion, continued proportion and rules of proportion. Okay, और Rules of Proportions हम लोग इन्वर्टेंडो और अल्टरनेंडो पढ़ लिया था। तो आज हम पढ़ेंगे Componendo. ओके, आज हम पढ़ेंगे Componendo, उसके बाद पढ़ेंगे फोर्थ Dividendo, और आपका फिर जो होगा Componendo और Dividendo को मर्ज कर देंगे, साथ में होगा। ठीक है, चलिए Componendo. Componendo Componendo मतलब क्या होता है, देखो कंप, यहाँ पे देखो कॉम्प लिखा है, ठीक है, इसका मतलब होता है ऐड, कॉम, ये शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है, ऐड Componendo, दो चीज़ को साथ में। तो हम क्या करेंगे, इसमें क्या होगा, Componendo में A plus B upon B, hmm C plus D upon D, मतलब जो इसका जो इसका कॉन्सिक्वेंट होगा उसको एंटीसीडेंट के साथ ऐड कर देंगे और नीचे कॉन्सिक्वेंट ही रहेगा। हम्म चलिए, then A plus B ratio B equal to C plus D ratio D. अब इसको लिखते कैसे हैं, इसको A plus B upon B equal to C plus D upon D. इसके कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। हमारा पहला एग्जाम्पल है टू रेशो फोर और एट रेशो सिक्सटीन। तो अगर हमें क्वेश्चन में कहा है कि इसका Componendo करो, तो हम Componendo कैसे करेंगे, टू प्लस फोर अपॉन टू और eight plus six sixteen upon sixteen. यहाँ पे हमारा a इक्वल टू टू है, b इक्वल टू फोर है, c इक्वल टू एट है और d इक्वल टू सिक्सटीन है। तो इसमें हम ये फार्मूला यूज़ करेंगे। तो two plus four upon two equal to eight plus sixteen upon sixteen. अब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे, फोर प्लस टू सिक्स होता है, तो six upon four equal to eight plus sixteen और कितना ट्वेंटी फोर अपॉन सिक्सटीन। हम इसको फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे, टू से डिवाइड करेंगे दोनों साइड में, एक बार टू से और एक बार एट से, तो हमारा आंसर आया three upon two equal to three upon two. Okay, componendo ऐसे यूज़ करते हैं। Componendo में क्या करते हैं, जस्ट हमें जस्ट हमें जो हमारा जो कॉन्सिक्वेंट होता है उसको एंटीसीडेंट के साथ ऐड कर देते हैं और नीचे कॉन्सिक्वेंट जैसा है एज it is. ठीक है, अब हम आएंगे Dividendo. Componendo हम लोगों ने ऐड किया था, Dividendo में हम लोग डिवाइड करेंगे, मतलब माइनस माइनस करेंगे। ठीक है, सेम जैसे हम लोग जैसे A ratio B equal to C ratio D है, तो पहले क्या करेंगे, A minus D A minus B upon B equal to C minus D upon D. देखिए हम्म इसको इस तरह से लिखते हैं, A minus B upon B equal to C minus D upon D.
एग्जाम्पल देख लेते हैं, sixteen ratio eight equal to four ratio two. A हमारा सिक्सटीन है, बी हमारा एट है, सी हमारा फोर है और डी हमारा टू है। अब ये फॉर्मूला हम लिखेंगे, अब फॉर्मूले में वैल्यू कर देंगे। वैल्यू क्या होगा हमारा, eight minus sixteen upon sixteen equal to four minus two upon two. अब हम इसको फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो एट अपॉन सिक्सटीन हो जाएगा और यहाँ पे टू अपॉन फोर हो जाएगा। हम इसको फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो हो जाएगा one upon two equal to one upon two. तो ये होता है Dividendo. Componendo में ऐड करेंगे, Dividendo में माइनस करेंगे, हम्म, ऊपर एंटीसीडेंट के साथ। और जो हमारा फिफ्थ है Componendo और Dividendo, इसमें क्या करेंगे हम, ऊपर ऐड करेंगे एंटीसीडेंट कॉन्सिक्वेंट और नीचे माइनस करेंगे, पहले Componendo फिर Dividendo. देखिए A plus B A minus B, एक ब्रैकेट एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, दूसरे ब्रैकेट में A minus B equal to C plus D और दूसरे ब्रैकेट में सी माइनस डी। इसको ऐसे शो करते हैं हम, A plus B upon A minus B equal to C plus D minus C plus D upon C minus D. अब एग्जाम एग्जाम्पल देख लेते हैं, eight upon sixteen equal to four four ratio two, sixteen ratio eight equal to four ratio two. ठीक है, हमारा ए है सिक्सटीन, बी है एट, सी है फोर, डी है टू। अब हम इसको जो हमारा Componendo है और Dividendo का जो फॉर्मूला है उसको लिखेंगे और हम इसमें वैल्यू प्लेस करेंगे। तो क्या होगा, ऊपर क्या होगा, sixteen plus eight upon sixteen minus eight, okay, और उसके बाद क्या होगा, four minus two upon four plus two, four plus two minus four minus two, ठीक है, ऊपर प्लस और नीचे माइनस, ठीक है, एंटीसीडेंट में प्लस करेंगे और कॉन्सिक्वेंट में माइनस करेंगे, देखते हैं। ओके, अब हम इसको ऐड करेंगे और नीचे लेस करेंगे तो ऊपर हो जाएगा twenty four upon eight equal to six upon two. हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो three upon one equal to three upon one. तो यहाँ पे हमारा Componendo Dividendo के जो रूल्स है वो ख़त्म होते हैं। ओके, नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे थ्योरम, लास्ट प्रोपोर्शन का। बाय।